इमेद बानो मंसूरी मादमिक शिक्षक एकिकरत मादमी विध्याले विजानगी में पदस्त हूँ और मेरी तीन संतान होने के कारण मेरी सेवा समाप्त करती गई है सहीक तो संचालक महोदे से मुझे जो लेटर मिला है सर इसमें श्री शांग सिंग पवार सर है जो की मद्वदेश शिक्षक कांग्रेस के जिला अध्यक्ष रहे पूर्व जिला अध्यक्ष उन्होंने मेरी शिकायत करी है सर तीन संतान में और उस लेटर पेड़ पुर श्री प्रियम नारायन पुरोहित जो की हाई स्कुल गुराडिया में पदस्त हैं वो लिखते हैं और मेरे बच्चों की जानकरी मेरी बिना पर्मिशन से उन्होंने सभी स्कुलों से लेकर के जन्मदिनांग लेकर के मेरी शिकायत करी है जिसका मुझे कुछ पता भी नहीं था और मेरे बच्चों की जानकरी जन्मदिनांग निकाल करके उन्होंने शिकायत करी और मेरी सेवा समाप्त करने के लिए जेडी आफिस तक उन्होंने शिकायत पत्र दिये है और मुझे पूरी तरीके से परिशान कर दिया गया है मेरी आज सेवा समापत हो गई है, मेरे बच्चे पढ़ रहे हैं, सर हायर एजुकेशन में पढ़ रहे हैं, मेडिकल लाइन में हैं, जिनकी फीज भी आई होती है, और उनको देख करके, अब मुझे ऐसा लग रहा है कि मेरा परिवार आगे कैसे पढ़ेगा, मेरे इस समस्या स से, मैं बहुत परिशान हो गई हूं सर, और मुझे नयाय चाहिए, क्योंकि मेरी 20 साल की सर्विस है, 20 साल में मैंने अपने विभाग में जो कारे किया है, उसमें मैंने बहुत मेहनत लगन से कारे किया है, मैंने संकुल प्राचारी के पत पर भी कारे किया है, जहां भी मैंने अपना शिक्षन का कारी किया है उसमें मैंने लगन से पूरो मेनस से किया है लेकिन चान सिंग पवार सर्ण ने मेरे साथ जो विरोध की भावना से वेश्टा की भावना से किया है ये कतई सही नहीं है और प्रेम नाराइन पूरोहित सर पूरी तरीके से इसमें इंवाल्व है और वो राइटिंग का कारियर उस लेटर पेट पे कर रहे हैं और मेरी शिकायत करवा रहे हैं और शिकायत करवा कर मुझे अपमानी मेरे मान सम्मान की प्रतिष्ठा को पूरी तरीके सुनों ने खराब किया है और मुझे पूरी तरह से देश्टा प्रूनक मेरे साथ इसा विभार किया जा रहा है। मैं आपसे यही कह रही हूँ कि मुझे अब विभाग ने तो सेवा समाप्ति का आदेश दे दिया है। अब मुझे कोड की शरण में ही जाना पड़ेगा और जहां से मुझे नियाय मिल सकेजा। और उनकी भी सेवा समाप्ति की जाए।